भीशन गर्मी में अधिक से अधिक पोदे लगाने गाह संदेश देते हुए निशुलक पोधा वित्रन किया जा रहा है अजमेर की टूवर्ड्स बेटर लाइफ फाउंडेशन की ओर से अजमेर के अलवर गेट चोकी में पोधा रुपन करने के साथ ही 50 पोदे हामचंता को व साथ ही आवारा जानवर और पशुपक्षियों को भी राहत मिल सके लगातार हो रहे पेड़ों की कटाई और ग्लोबल वोमिंग के चलते गर्मी का प्रकोब बढ़ रहा है और इसका नुकसान आमजन को उठाना पड़ रहा है ऐसे में सभी को सामुईक प्रयास करने की आव को शक्ता है आने वाले समय में पेड़ बनकर सभी के लिए च्छाम और फल के साथ ही ऑक्सिजन प्रदान करेंगे इससे गर्मी से राहत मिल सकेगी आज हम लोग यहां टूर्डस लाइफ फांडेशन द्वारा लगबग पचास पोदों का वितरन हम लोग करवा रहे हैं इसके अंतर सभी महिला पुरुष युवा बड़े बुज़ुर्ग बच्चे सब लोग बढ़ चड़ करके यहां आएं क्योंकि इस गर्मी के इस पको गुलाब बड़ी नाकमादार पुलिस चोकी के यहां पर इस पेड़ पोदों का वितरन का आइजन रखा है जिससे काफी लोग लगबग यहां आ करके और पेड़ों का वितरन कर रहे हैं और ले भी रहे हैं और हम यह चाहते हैं कि इस तरह से सभी लोग अपने अपने घर क के बार अपने खेत में जहां भी बाग बगी चाह जहां भी लगावा है और पक्के पेड़ लगाए जिससे की छाया भी हो और फल भी मिले और परशु पक्षियों को भी उसके अंदर नीचे बैठने का आराम है हाँ चोकी पे भी आज हमने यहां पांच पोदे यहां लगाए इसकी गर्मी को देखते वे इससे क्या है कि पौदे ऑक्सियन देते हैं तो उस अक्सियन के आज हमें बहुत जरूरत है वरना लोग अस्पतालों में आर्टिफिशल ऑक्सियन के लिए वहां बैड़ों पर लेकिन यहां पेड़ लगते हैं तो हम लोग काफी इसके अंदर प्याएं लोग के अपना बचाहँ अंदर आगे हम लोग इसी तरह से और भी पेड दैसे वहां को समाह्जिक संस्ता है अम लोग हमारी अमारी ची संस्ता है जो लोग है आप अपने अपने गहर mentioned जैसे भी हो सके, जिस भी जहां भी काम करते हो, वो अपने आएक पेल लगाए, यह मारा उद्देश है.